आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे marigold यानी कि गेंदे के पौधे की। सर्दियों में गेंदे के पौधे से ज़्यादा फूल कैसे पाएँ और इनकी देखभाल कैसे करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे RK_gardening YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस पौधे के बारे में। हमारे सामने एक गेंदे का पौधा है और इस पौधे पे देखिए कितने फूल खिले हुए हैं। इस पर बहुत सारी कलियां भी बनी हुई हैं। गेंदे के पौधे को बीज से उगाया जाता है। बहुत लोग इसे कटिंग से भी उगाते हैं। इनकी कटिंग बहुत तेज़ी से उग जाती हैं और बहुत फूल देते हैं। तो दोस्तों, जिन लोगों ने गेंदे के पौधे घर पर लगाए हैं गार्डन में और उनके पौधे पर फूल कम आते हैं, तो वो लोग क्या करें कि जिससे उनके पौधे में फूल ज़्यादा आने लगें। तो आज की वीडियो में हम उनके लिए बता रहे हैं। सबसे पहले तो उनको ये काम करना है कि भाई पौधे पर जितनी भी ख़राब पत्तियां हों उनको आप पौधे से हटा दें। जो फूल खिल चुका है तो पौधे से उसे तुरंत कट कर दें, जिससे कि पौधा स्वस्थ रहे और पौधे पर जो भी कलियां आएँ वो बहुत अच्छी आएँ और फूल भी ज़्यादा आएँ। तो आपको सबसे पहले काम ये करना है कि भाई पौधे की मिट्टी आपको कैसी रखनी है। सबसे पहले हम ये जानेंगे फूल खिलाने के लिए। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में गेंदे के पौधे की मिट्टी आपको ज़्यादा नमी मिट्टी में नहीं रखनी है। मिट्टी पौधे की भुरभुरी होनी चाहिए जिससे कि पौधा विकास करता रहे। अगर मिट्टी में पानी की ज़्यादा नमी होगी तो पौधे की जो रूट्स हैं यानी कि जड़ वो गल जाती हैं। तो ध्यान रखें कि आपको पौधे की मिट्टी भुरभुरी रखनी है। इसके अलावा पौधे को धूप मिलनी चाहिए। धूप हमारे पौधे पर जितनी आएगी उतना हमारे पौधे के लिए फ़ायदा है, क्योंकि धूप से पौधा खुद भोजन बनाता है और पौधा स्वस्थ रहता है। अब बात आ जाती है भाई हम इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र दें और किस समय दें। तो मेरे हाथ में आप जो देख रहे हैं, हमने यहाँ पर ये ऑर्गेनिक बनाना पील फर्टिलाइज़र लिया हुआ है, जो कि केले की छिलके की खाद से बनाया जाता है। ये ऑर्गेनिक होता है। इसमें फास्फोरस, पोटेशियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। तो आपको क्या करना है कि बनाना पील फर्टिलाइज़र लेना है। अगर आपके पास बनाना पील फर्टिलाइज़र ना हो तो आप इसकी जगह पोटास भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरह से बना हुआ बनाना पील फर्टिलाइज़र है। ये मैंने 10 दिन पहले बनाया था और ये पूरी तरह से बन चुका था। तो अब मैं इस गेंदे के पौधे में इस्तेमाल करूँगा। इसके इस्तेमाल करने से गेंदे के पौधे में फूल आने लगेंगे, कलियाँ बहुत ज़्यादा आएंगी। सर्दियों के मौसम में गेंदे का पौधा फूलों से यूं ही भरा रहेगा। तो दोस्तों, आपने जितने भी गेंदे के पौधे लगाए हैं तो आप उसमें बनाना पील फर्टिलाइज़र को इस्तेमाल करें तो आपके पौधे बहुत ज़्यादा फूल देंगे। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस बनाना पील फर्टिलाइज़र को पौधे में डाले देते हैं। एक और आपको बात बता दूं, इस पौधे की दोस्तों हमने दो दिन पहले गुड़ाई की थी।
अगर आपके पौधे की मिट्टी डिम्प हो चुकी हो तो आप अपने पौधे की गुड़ाई करके ही पौधे में फर्टिलाइज़र डालें, जिससे कि पौधे में पोल बनी रहे, इसकी जड़ तेज़ी से फैलने लगे, तो जिससे हमारा पौधा बढ़ेगा भी। तो देखिए ये बहुत ही खूबसूरत पौधा है और हमने ये फर्टिलाइज़र इस पौधे में डाल दिया है। तो दोस्तों यही वो सीक्रेट फर्टिलाइज़र है जिससे आपके पौधे में फूल आने लगेंगे। तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी आप हमें बताइएगा ज़रूर। अभी तक आपने हमारा चैनल हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। मैं मिलता हूं अगली वीडियो में। Thank you.